नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में हम सीखने वाले हैं CBSE class 10th latest sample paper 2022-23। बहुत सारे कंफ्यूजन थे कि एनईपी 2020 इंक्लूड होने वाली है, सिलेबस में कुछ चेंजेस आने वाले हैं क्या, एग्जाम पैटर्न में कुछ बदलने वाला है क्या, सैंपल पेपर कैसा आएगा, उसका वेटेज कैसा रहने वाला है, ऐसे कई सारे कंफ्यूजन दिमाग में चल रहे थे। लेकिन कल सीबीएसई ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट में सैंपल पेपर और साथ में मार्किंग स्कीम लॉन्च कर दिया है। आज के इस video में हम पूरा विश्लेषण करने वाले हैं कि किस तरह का क्वेश्चन पेपर आने वाला है, किस तरह के क्वेश्चन उसमें इंक्लूड होने वाले हैं, मार्किंग स्कीम कैसे होने वाली है, क्वेश्चंस का वेटेज कैसा होने वाला है, इन सारे विषयों में एक एक करके बात करेंगे, डिस्कस करेंगे और सारे सोल्यूशन का अंत करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कल्याण सिंह चंदेल, स्वागत करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल SCIENTIFIC KNOWLEDGE। सबसे पहले देख लेते हैं कि गूगल में जाकर हमें कहां पर सैंपल पेपर डाउनलोड करने को मिलेगा। तो गूगल पे जाना है और वहां पर टाइप करना है आपको सीबीएसई एकेडमिक्स। सीबीएसई एकेडमिक्स जैसे टाइप करेंगे तो आपकी जो वेबसाइट है वो यहाँ से ओपन हो जाएगी और फिर यहाँ पर आप डायरेक्ट जाएंगे तो आपको सैंपल पेपर और मार्किंग स्कीम दोनों मिलेगी। जैसे इस पेज पर पहुंचेंगे तो यहाँ पर आप देखें लिखा हुआ सैंपल क्वेश्चन पेपर, जाएंगे 2022-23। यदि आपको ट्वेल्थ का चाहिए तो ट्वेल्थ पे, यदि टेंथ का चाहिए तो टेंथ पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो आपकी स्क्रीन पर सैंपल क्वेश्चन पेपर इस तरह से दिखाई देने लगेंगे। अब आपको कौन सा सब्जेक्ट का चाहिए वो सब्जेक्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर साइंस फर्स्ट में दिया हुआ है सैंपल पेपर और यहाँ पर मार्किंग स्कीम। यदि हम सैंपल पेपर के क्लिक करेंगे तो सैंपल पेपर आपका ओपन हो जाएगा। यदि आप मार्किंग स्कीम पे क्लिक करेंगे तो मार्किंग स्कीम ओपन हो जाएगी। अब हम बात करते हैं कि ये सैंपल पेपर हमारे पास तो आ गया है, अब इसमें कैसा वेटेज दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम बात करें तो जब भी आप टेंथ की बात करते हैं तो चूंकि टेंथ बोर्ड आप पहली बार में आए हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर नई सीखने को मिलेंगी। हालांकि नाइन्थ में आपने एग्जाम दिया होगा तो आपको ध्यान में होगा कि जो आपका साइंस का कोड है वो 086 है, यानी यह आपके हर एग्जाम में काम आने वाला है, चाहे वो टर्मिनल एग्जामिनेशन हो या फाइनल एग्जामिनेशन हो या फिर प्रोजेक्ट वर्क। यानी साइंस का जो सब्जेक्ट कोड है वो 086 है। सैंपल पेपर कब का है तो 2020, 22, 23, यानी जो अभी करंट सेशन चल रहा है उसका सैंपल पेपर आपकी स्क्रीन पर है। अगर हम मैक्सिमम मार्क्स की बात करें तो 70 है और यहाँ पर टाइम कितना है वो 3 आवर्स। अब यहाँ पर लास्ट ईयर और इस ईयर में क्या डिफरेंस है वो पहले समझ लेते हैं। तो यहाँ पर आप सबसे पहली चीज देखेंगे कि आपका जो नंबर का वेटेज है वो 70 मार्क्स है, जबकि लास्ट ईयर 80-20 होता था, 80-20 होता था, लेकिन इस साल 70 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आपके पास आने वाला है, यानी कुछ क्वेश्चंस का वेटेज कम हुआ है जो कि इंटरनल असेसमेंट में ऐड हुआ है, वो भी हम डिस्कस करेंगे। टाइम 3 आवर्स लास्ट टाइम भी था और 3 आवर्स इस साल भी।
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब हम कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं, इंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं। तो पहला इंस्ट्रक्शन लिखा है this question paper consist of 39 questions in 5 sections, यानी 5 अलग अलग सेक्शन है, section A, section B, section C, section D और सेक्शन ई। और सभी को मिलाकर यदि हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करते हैं तो लगभग 39 क्वेश्चंस आपके क्वेश्चन पेपर में रहने वाले हैं। सेकंड कहता है कि all questions, all questions are compulsory, however the internal choice is provided in some questions, यानी कुछ क्वेश्चंस में आपको इंटरनल चॉइस भी मिलने वाली है, यानी आपको और क्वेश्चंस मिलेंगे। A student is expected to attempt only one of these questions, और जो आपके आ, क्या बोल सकते हैं, जो आपके इंटरनल चॉइसेस क्वेश्चन है उनमें से किसी एक क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना रहेगा। थर्ड सेक्शन, थर्ड बोल रहा है section A consist of 20 objective type questions carrying 1 marks. सबसे अच्छी बात है कि जो आपका सेक्शन ए है वो 20 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं, यानी जब हम बात करते हैं एग्जामिनेशंस की तो स्टूडेंट सबसे अच्छा प्रेफर करते हैं कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होने चाहिए। क्या फायदा होता है? तो जनरली ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में जब भी हम क्वेश्चन पढ़ते हैं तो उसके पास आंसर के 4 ऑप्शंस भी होते हैं, यानी हमारा काम थोड़ा सा आसान हो जाता है। तो 70 में से 20 क्वेश्चंस, 70 में से 20 मार्क्स आपके कहाँ से मिलने वाले हैं? वो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, जो कि मुझे लगता है आपके लिए थोड़ा सा प्रॉफिट वाला काम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेक्शन बी की अगर हम बात करें तो सेक्शन बी आपका consist of 6 very short questions, यानी 6 आपके बहुत छोटे छोटे क्वेश्चंस होंगे जिनको लगभग 30 टू 50 वर्ड्स में आपको आंसर देना होगा, और एक क्वेश्चन 2 मार्क्स कैरी करता है, यानी यदि हम बात करें तो टोटल आपके 20 आपको मिल गए मल्टीपल चॉइस से, और यहाँ पर 6 क्वेश्चन 2 मार्क्स के हैं, यानी 12 आपको यहाँ से मिल जाते हैं। आगे बात करते हैं क्वेश्चन सेक्शन सी की, तो सेक्शन सी में कंसिस्ट ऑफ 7 शॉर्ट आंसर, जो कि आपके 50 टू 80 वर्ड में आपको आंसर करने हैं, और वहां से आपको 5 क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। तो five, five into, sorry, three into seven यानी 21 मार्क्स आपको शॉर्ट आंसर से मिलने वाले हैं। फिर हम बात करते हैं सेक्शन डी की, तो सेक्शन डी में आपके 3 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन मिलेंगे जो कि 80 टू 120 वर्ड में आपको लिखने हैं, और ये 5 रहने वाले हैं, यानी ये हो जाएगा वेटेज आपका 15 मार्क्स का। नेक्स्ट एंड लास्ट जो सेक्शन है section E consist of 3 source based, यानी जो केस बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, या फिर कह सकते हैं कि जो आपकी एनईपी 2020 में नया वर्ड यूज होता है लर्निंग आउटकम बेस्ड क्वेश्चंस, यानी आपने सीखा क्या, तो लर्निंग आउटकम बेस्ड क्वेश्चन जो आपके आने वाले हैं, जिसको हम सोर्स बेस्ड क्वेश्चन कह सकते हैं या फिर case based unit assessment question कह सकते हैं, तो ऐसे 4 क्वेश्चंस आएंगे और इन्हीं क्वेश्चंस में आपके सब पार्ट्स यानी जो आपके एडिशनल क्वेश्चंस मिलने वाले हैं वो यहाँ पर मिलेंगे। तो 4 क्वेश्चन आपके 3 मार्क्स कैरी करेंगे, तो यानी 12 मार्क्स। इस तरह से अगर हम टोटल करने लें तो टोटल आपके 70 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर कंसिस्ट करता है, जो कि आपकी स्क्रीन पर इस समय हम देख पा रहे हैं।
साथ ही साथ दूसरी चीज मैंने आपको बताई थी कि आपकी मार्किंग स्कीम भी अवेलेबल है। आप यहाँ मार्किंग स्कीम पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर अलग से ढूँढने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि आपके स्क्रीन पे सारे क्वेश्चंस का वेटेज दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर दिया हुआ है, कौन सा ऑप्शन सही है या कि उसका आंसर क्या है करेक्ट, वो सारी चीजें यहाँ पर अवेलेबल है। फिर भी कोशिश करता हूँ कि मैं कुछ क्वेश्चंस आपको करा दूँ, क्योंकि कभी-कभी वीडियो बहुत लंबा हो जाता है तो आपको भी प्रॉब्लम होता है, इसलिए सारी चीजें शॉर्ट एंड स्वीट। चलिए अब हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के। क्वेश्चन फर्स्ट कहता है कि the change in colour, section A में मैंने बताया था 20 क्वेश्चंस 1 मार्क्स के आने वाले हैं, तो वही क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। The changes in colour of the most litmus paper in the given setup is due to, यानी ये यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका मोस्ट लिटमस पेपर है और उसका जो कलर चेंज हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है। तो जनरली आपको पता है कि लिटमस पेपर जब किसी सोल्यूशन में डिप करते हैं, जब किसी सोल्यूशन में डिप करते हैं तभी उसका कलर चेंज होता है, अदरवाइज नहीं। तो यहाँ पर हमने क्या किया, ये हमारे पास है, अ, सोडियम क्लोराइड है, सोडियम क्लोराइड में हमने यहाँ ऐड किया है एच टू एस ओ फोर। तो जब सोडियम क्लोराइड को एच टू एस ओ फोर के साथ मिक्स करते हैं तो यहाँ पर हाइड्रोजन गैस रिलीज होती है, तो जो कि गैस आपकी यहाँ से रिलीज हो रही है। तो जब हाइड्रोजन गैस यहाँ से रिलीज हो रही है और यहाँ पर जो लिटमस पेपर है वो मॉइस्चर है, यानी ऑलरेडी उसमें एच टू ओ इंक्लूड है, तो वो आपका जो एच टू ओ है वो एच प्लस आयन जैसे मिलता है वैसे उसका कलर चेंज होता है। तो यदि हम ऑप्शन में देखेंगे तो ऑप्शन में लिखा हुआ प्रेजेंस ऑफ एसिड, तो एसिड प्रेजेंट है, ऐसा तो वहाँ है नहीं। बेस प्रेजेंट है, ऐसा भी नहीं है। प्रेजेंस ऑफ एच प्लस एक, ये, ये बिल्कुल आपका करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन सी क्या है, एच प्लस। अगर हम बात करें litmus which acts and indicator, indicator है, बिल्कुल सही है, होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो ऑप्शन है वो ऑप्शन सी क्या है आपका थर्ड सही माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू कहता है कि in the reaction M N O two plus four H C L, M N C L two plus four H two O plus C L two. तो यहाँ पर नेक्स्ट क्या मिल रहा है कि एम एन ए टू यहाँ पर ऑक्सीजन ऐड है और यहाँ पर ऑक्सीजन रिमूव हो गया, यानी यहाँ पर रिडक्शन हो रहा है। किसका हो रहा है, एम एन ओ टू का रिडक्शन हो रहा है। तो M N A two is reduced बिल्कुल सही लिखा है, M N C L two plus H C L oxidize due to H two, नहीं ये इनकरेक्ट है। दूसरा देख लेते हैं, M N A two is reduced बिल्कुल सही है, M N C L two plus C L plus ये, ये आपका सही है, यानी ऑप्शन बी यहाँ पर आपको करेक्ट मिल रहा है क्योंकि एम एन ए टू रिड्यूस्ड हो रहा है और एम एन सी एल टू और एच सी एल दोनों ऑक्सीडाइज्ड हो रहे हैं, किस पे, C L two. Question number three देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सेटअप क्या कहता है, सबसे पहले मैं बता दूं, जब भी हम किसी क्वेश्चन का आंसर देने वाले हों तो उसमें जो फिगर दिया हुआ उसका कंप्लीट एनालिसिस करें कि वो फिगर आपसे बोल क्या रहा है। फिर इसके बाद क्वेश्चन जो हुआ उसको एनालिसिस करना और इसके बाद आपको क्वेश्चन का आंसर देना है। तो यहाँ पर तो सभी वन मार्क्स के क्वेश्चन है तो बहुत ज्यादा आपको डिफिकल्टीज नहीं है, सिर्फ आपको एक ऑप्शन चूज करना, आपका आंसर मिल जाता है, लेकिन जनरली ऐसा होता है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज और बता देते हैं, जैसे which of the following is correct observation of the reaction shown in the above setup.
किस प्रकार के रिएक्शन हो रही है। तो पहला है brown powder of magnesium oxide is form. तो आपको सबसे पता है कि आपके पास क्या है, ये टंग है पकड़ने का, ये मैग्नीशियम रिबन है और ये बर्नर है और ये वॉच ग्लास है जहां पर मैग्नीशियम ऑक्साइड डाला जा रहा है। तो जब हम मैग्नीशियम को जलाते हैं तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, मान लेते हैं मैग्नीशियम है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलाएंगे तो क्या आएगा, तो एमजीओ मैग्नीशियम ऑक्साइड प्रोड्यूस होगा। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज लाइट प्रोड्यूस होती है। अगर आपने एक्सपेरिमेंट नहीं देखा है तो मैंने ये वीडियो बना के डाला था, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है जहाँ पर हम मैग्नीशियम ऑक्साइड को जलते हुए देख सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन कहता है कि which of the following is the correct observation of the reaction shown in the above setup, यानी ऊपर जो सेटअप है उसमें किस प्रकार की रिएक्शन हो रही है, तो मैंने आपको बताया था ये आपकी रिएक्शन आपके सामने लिखी हुई है। और यहाँ पर अगर हम बात करें brown powder of magnesium oxide is form, brown नहीं होता है, इनकरेक्ट है। Colourless gas which turns lime, colourless gas भी यहाँ पे नहीं निकलेगी। मैग्नीशियम रिबन इज ब्रिलियंट, ये बिल्कुल ये आपका सही है। Reddish brown gas which smell of burning sulphur, ना भाई सल्फर, सल्फर का यहाँ कोई रोल है ही नहीं है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी इसका हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी तरह क्वेश्चन नंबर फोर का which of the reference to gas CO2, CO2, CO, Cl2, O2, which is of the option is table correct. अब यहाँ पर देखो आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए, अब चार ऑप्शन से कौन सा करेक्ट है। जैसे एसिडिक ऑक्साइड, तो जितने भी नॉन मेटेलिक ऑक्साइड होते हैं वो सभी एसिडिक ऑक्साइड हैं, यानी ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। लेकिन जब हम बात करते हैं used in treatment of water, तो वाटर ट्रीटमेंट में क्लोरीन यूज होता है, ऑक्सीजन यूज नहीं होता है, तो दो इनकरेक्ट हो गए, तो यानी सी और डी इनकरेक्ट। आप चलते हैं आगे, तो यहाँ पर देखते हैं प्रोडक्ट ऑफ रेस्पिरेशन, तो रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन नहीं निकलती बल्कि क्या निकलती है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, यानी सी सही है। और यहाँ पर अगर आ जाते हैं प्रोडक्ट ऑफ इनकम्प्लीट कंबंशन, तो इनकम्प्लीट कंबंशन में ये भी निकलता है, ये भी निकलता है, लेकिन चूंकि आपका दो में से एक ही सही हो सकता है, ये ऑलरेडी गलत है, तो यहाँ पर इसको गलत मान के आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही माना जाएगा। तो इस तरह से हम क्वेश्चन का एनालिसिस करते हैं, जब हम एनालिसिस करते हैं तभी हम समझ पाते हैं कि हकीकत क्या है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। On placing a copper coin in the test tube containing green ferrous sulfate solution, it will be observed that the ferrous sulfate solution. कहते हैं कि कॉपर कॉइन जो होता है उसको टेस्ट ट्यूब में हम डालते हैं जिसमें कॉपर सल्फेट है, फेरस सल्फेट है, तो turns blue and grey substance deposit copper ion, no, copper less reactive होता है आयरन से। Turns colourless and very grey, बिल्कुल टर्न्स नहीं होगा। टर्न्स कलरलेस, यहाँ भी टर्न्स होगा। अच्छा यहाँ पर टर्न्स नहीं होगा, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, तो उसका सिंपल सा है कि भैया कॉपर का जो कॉइन है जब हम आयरन के साथ डालते हैं तो copper is high reactive than ferrous, that's why it's contain remain green, remaining green with no changes to the copper coin. No changes होगा क्योंकि copper coin is less reactive than iron, that's why that is the reason. Clear है? चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है Anita added a drop of each dilute acetic acid to dilute hydrochloric acid on the pH paper and compare to the color, which of the following is correct conclusion. तो करेक्ट कंक्लूजन क्या है? pH of acetic acid is more than that of hydrochloric acid. तो बिल्कुल सही है, तो ये आपका करेक्ट है, तो इसका मतलब बाकी सब क्या आ जाएंगे, इनकरेक्ट।
क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है कि the formulae of four organic compounds are shown below, choose the correct option. चलिए करेक्ट ऑप्शन क्या कहता है ये फॉर्मूले दिए हुए कौन सा करेक्ट है, तो सिंपल सा है, कार्बन की वैलेंसी होती है चार और जब चार वैलेंसी होती है तो ये इनकम्प्लीट हो रहा है, इधर भी इनकम्प्लीट हो रहा है, मतलब ये गलत हो गया। कार्बन की वैलेंसी चार होती है तो यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है, ऑक्सीजन की दो होती है, ये भी कंप्लीट है, ये भी कंप्लीट है, यहाँ पर ये भी कंप्लीट है, ये भी कंप्लीट है, सारी चीज़ें कंप्लीट है। लेकिन यहाँ पर C H three C double O H ये भी यहाँ पर करेक्ट माना जा सकता है एक तरफ। दूसरा यहाँ पर अगर देखें तो ये भी आपका करेक्ट माना जाएगा, ये भी आपका करेक्ट माना जाएगा, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये भी करेक्ट माना जाएगा C two H five O H. अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि the formulae four organic compound that shown below. अब यहाँ पर पूछ रहा है कि भैया ऑर्गेनिक कंपाउंड जो करेक्ट कौन सा है, तो यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो बी सी डी तीनों सही हैं आपके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है कि in the given trans transverse section of the leaf identified the layer of cell where maximum photosynthesis occurs. कहां पर होगा सबसे ज्यादा, तो यहाँ पर सेकंड और थर्ड ये वाला पोर्शन में और ये वाले पोर्शन में सबसे ज्यादा सिंथेसिस होता है। यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, option B is correct. Question number nine की अगर हम बात करें तो question number nine is saying that observe the experimental setup shown below, name the chemical indicate at X that can observe the gas which is revolved as a by product of respiration. तो रेस्पिरेशन में डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स होते हैं, तो यहाँ पर जो एक्स की हम बात कर रहे हैं इस क्वेश्चंस में वो होगा आपका के ओ एच यानी potassium hydroxide. That's why your option B is correct. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Next question say that if the tall pea plant is crossed with a pure dwarf pea plant, then what percentage of F1 and F2 generation respectively will take? तो यहाँ पर जनरली आपका कितना होता है वो हंड्रेड परसेंट और सेवेंटी फाइव परसेंट होता है। तो इस तरह से आपके सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, सारे क्वेश्चंस के ऑब्जर्वेशंस अलग-अलग हैं, उनके आंसर्स अलग-अलग हैं, सारे क्वेश्चन का एनालिसिस अलग-अलग है और जो कि आपका मार्किंग स्कीम में सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए हुए हैं। तो बहुत ज़्यादा टाइम न लेते हुए जब हम बात करेंगे फिर से बहुत कंप्लीट एनालिसिस की बात करेंगे तो वहाँ पर हम इसको देखेंगे। फिलहाल में आपको जो लॉन्ग टाइप आंसर क्वेश्चन दिए हुए हैं उनका मार्किंग स्कीम किस तरह से डिसाइड होता है हम वहाँ पर बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम बात करते हैं कुछ सेक्शन नंबर बी की बात करते हैं जहाँ पर 21 टू 26 क्वेश्चंस दिए हैं जो वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस। अब यहाँ पर मैं आपको समझाने वाला क्या हूँ कि क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का है, यानी क्वेश्चन आपका टू मार्क्स का है, यदि आप आंसर क्वेश्चन का आंसर लिख रहे हैं तो उस समय कितना आंसर लिखेंगे कि टू मार्क्स मिले, कितना आंसर लिखेंगे कि आपको वन मार्क्स मिले।
तो ये बहुत ही समझने वाला विषय होता है, चाहे वो 2 मार्क्स का क्वेश्चन हो, 3 मार्क्स का क्वेश्चन हो, 4 मार्क्स का क्वेश्चन हो या फिर 5 मार्क्स का क्वेश्चन हो, उसका कंप्लीट एनालिसिस हम यहाँ पर देखें। लिखा हुआ है the clear solution of slaked lime is made by dissolving of C A O S whole twice in the excess of water. This solution is left exposed to air. The solution slowly glows milky as the faint white precipitate form. Explain why the faint white precipitate form support to the response of the help of chemical equation. यानी आपको रीजन भी बताना और साथ में केमिकल इक्वेशन भी लिखा। यहाँ पे दो क्वेश्चंस हो गए। जब दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लिखेंगे तब आपको 2 मार्क्स मिलेंगे। आपने क्वेश्चन का आंसर लिख दिया लेकिन आपने रिएक्शन नहीं दिया, क्योंकि यहाँ पर साफ शब्दों में लिखा हुआ है with the help of chemical reaction. जो केमिकल रिएक्शन लिखेंगे तो आपको 2 मार्क्स कंप्लीट मिलेंगे। यहाँ पर क्या केमिकल रिएक्शन होने वाली है तो आपको पता है सी ए ओ, सॉरी यहाँ पर हम लिखते हैं C A O H twice plus, इसमें आप लाएंगे कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि जब ये कार्बन डाइऑक्साइड के रिएक्ट करती है तो यहाँ पर बनाती है C A C O three plus H two, gas निकल जाती है और आपका कार्बन कैल्शियम कार्बोनेट मिलता है, और कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से जो वाइट प्रेसिपिटेट की हम बात करते हैं वो वहाँ पर जनरेट होता है। अगला क्वेश्चन कहता है Kirti added dilute hydrochloric acid to the four metal and recorded her observation as given below. जैसे अगर हम कॉपर में एच सी एल डालते हैं तो गैस निकलती है, आयरन में डालते हैं गैस निकलती है, मैग्नीशियम डालते हैं तो गैस निकलती है, जिंक में डालते हैं तो गैस निकलती है, सॉरी मैग्नीशियम में डालते हैं तो गैस नहीं निकलती, बाकी सभी में निकलती है। अब क्वेश्चन कहता है select the correct observation and give chemical equations of the reaction evolve. आपको करेक्ट ऑब्जर्वेशन बताना है कौन सा सही है। तो सिंपल सा है कि जब हम डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड को मेटल के साथ रिएक्ट करते हैं तो यदि मेटल हाइड्रोजन से हाई रिएक्टिव है तो रिएक्शन होती है, यदि मेटल हाइड्रोजन से लेस रिएक्टिव है तो नहीं होती है। तो ये ऑब्जर्वेशन अगर अपन क्लियर कर लें तो हम बता सकते हैं कि कॉपर, आयरन और जिंक ये हाइड्रोजन से लेस रिएक्टिव है, जबकि मैग्नीशियम हाई रिएक्टिव है। That's why magnesium will react with H C L. तो M G plus H C L तो क्या देगा, M G C L two plus H two, ये रिएक्शन यहाँ पर होने वाला है। ठीक है, तो इस तरह से जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं एक आध बड़े क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि आपको और भी ध्यान में आए <clears throat> कि लॉन्ग आंसर जो क्वेश्चंस होते हैं उनको हम कैसे करेंगे। तो 3 मार्क्स का क्वेश्चन हो गया और ये 5 मार्क्स का क्वेश्चन हो गया। <clears throat> चलिए क्वेश्चन सेक्शन डी में एक क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 5। Question number 5 is saying that Srishti heated ethanol With a compound A is presence of few drops of concentrated sulfuric acid and observed a sweet smelling compound B is formed. When B is treated with sodium hydroxide, it gives back ethanol and a compound C. तो इस तरह के जब भी क्वेश्चंस आ जाते हैं तो बहुत केयरफुली क्वेश्चंस को पढ़ना है, उसके एक एक पॉइंट को समझना है कि वहां पर क्या क्वेश्चन कह रहा है। जब वो सारी चीजें आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे तब क्वेश्चन का आंसर निकाल पाएंगे। ऐसे क्वेश्चन जो केस बेस्ड क्वेश्चन हम कहते हैं वो कुछ ऐसे ही क्वेश्चन होते हैं, लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन डायरेक्ट दिया हुआ है, इसको देख लेते हैं। तो सृष्टि क्या करती है, एथेनॉल को हीट करती है विथ अ कंपाउंड, किसी कंपाउंड के साथ। A is presence of few drops of concentrated sulphuric. Compound कौन सा है वो ए, उसको गर्म करती है किसके प्रेजेंस में, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड में। And observe sweet smelling compound. जब स्वीट स्मेलिंग की बात कर रहे हैं इसका मतलब वहां पर एस्टर जनरेट हो रहा है, जिसे हम कंपाउंड बी कहते हैं। Is formed when B is treated with sodium hydroxide, यानी जो आपका एस्टर जनरेट हुआ है जब हम उसे सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट करते हैं तो फिर से एथेनॉल बन जाता है, जो कि आपका कंपाउंड सी है। सॉरी, एथेनॉल और साथ में कंपाउंड सी जनरेट हो रहा है। ठीक है, अब क्वेश्चन कहता है identify A and C. A क्या है और सी क्या है जिसकी वजह से एस्टर जनरेट हो रहा है। Give one use of each of the compound A and B. फिर ए और बी जो जनरेट हो रहे हैं उनके आपके यूसेस बताना है। Write the chemical reaction evolve and name the reaction. तो केमिकल इक्वेशन कौन सी इवॉल्व हो रही है उसका नेम बताना हो और रिएक्शन बताना है, तो दो नंबर आपके यहाँ से मिल जाएंगे। Give the use of each compound, दोनों के यूसेस बताएंगे तो दो हो जाएगा, और ए और सी के नाम बताएंगे तो हाफ हाफ मार्क दो क्वेश्चन का ये हो जाएगा। तो इस तरह से आपका फाइव जब नंबर का जो मार्किंग है वो इस तरह से दिया जाता है। तो कंप्लीट क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको इस तरह से एनालिसिस करना पड़ेगा कौन सा क्वेश्चन का वेटेज क्या है। हालांकि लास्ट ईयर जो आपके सैंपल पेपर जो मार्किंग स्कीम आती थी उसमें साफ शब्दों में लिखा रहता था कि आपके क्वेश्चन का वेटेज कैसा है, लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें ये जो मार्किंग स्कीम आई है जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रही है तो यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं दिया है। लेकिन यदि हम लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर का मार्किंग स्कीम देखेंगे तो वहाँ पर साफ शब्दों में लिखा रहता है कि भाई ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका ये आंसर है, और इस आंसर में आपका देखो यहाँ पर लिखा हुआ है वन मार्क यहाँ से आएगा, वन मार्क्स यहाँ से आएगा, वन मार्क्स आपका यहाँ से आएगा। तो इस तरह जब हम क्वेश्चन का एनालिसिस कर लेते हैं तो उसका आंसर हम परफेक्ट दे सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों आज का सैंपल पेपर। यदि आप किसी दूसरे सब्जेक्ट का भी सैंपल पेपर डाउनलोड करना चाहते हैं, एनालिसिस करना चाहते हैं, तो ये वेबसाइट आपके स्क्रीन पर है C B S E academics dot N I C dot in. यहाँ पर सारे सब्जेक्ट के आपको सैंपल पेपर भी मिल जाएंगे, मार्किंग स्क्रीन में मिल जाएंगी, जहाँ पर आप सारी चीज़ों का एनालिसिस कर पाएंगे। यदि आपको कहीं पर भी कोई डाउट आता है, कुछ भी पूछना चाहते हैं, तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं, मैं बहुत ही जल्दी आपको रिवर्ट करके आंसर देने की कोशिश करूंगा। तो आज के इस वीडियो में जो चीज़ें हमने सीखी है कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत सारी हेल्पफुल होने वाली हैं, और आगे आने वाले विभिन्न प्रकार के वीडियोस में हम इन सारे क्वेश्चंस के अलग-अलग प्रकार के सैंपल पेपर्स को लेकर आने वाले हैं।
अलग अलग प्रकार के सोल्यूशंस पे बात करने वाले हैं। तो बने रहिए मेरे साथ। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो थैंक्स।